हेलो बॉयज एंड गर्ल्स, आप लोग कैसे हो? I have a new identity weekly के पिछले एपिसोड में देखा था मेन कैरेक्टर डायरेक्टर की बात बिल्कुल भी नहीं सुनता और वहाँ से जाने लगता है और मेन कैरेक्टर को यहाँ पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और गुस्से में दीवार पे यहाँ पे पंच कर देता है। और आप यहाँ पे देख सकते हो दीवार की हालत क्या हुई है। यहाँ पे जो दीवार है उसके यहाँ पे पूरे चित्रे चित्रे निकल जाते हैं और यहाँ पे पूरी दीवार टूट जाती है। और वो देख के जो मिस्टर लीन होते हैं वो कहते हैं कि डायरेक्टर यहाँ पे सही रहेगा कि मिस्टर सू है वो यहाँ पे ऊपर जाए। तो वो सुन के जो डायरेक्टर होते हैं वो कहते हैं कि तुमने यहाँ पे उसकी पावर देखी, वो यहाँ पे ह्यूमन पावर से भी ऊपर है। तो वो सुन के जो मिस्टर लीन होते हैं वो कहते हैं पर वो यहाँ पे एक फेमस एंटरप्रेन्योर है और क्या उसके साथ यहाँ पे कुछ गलत हुआ तो हम क्या करेंगे। तो वो सुन के जो डायरेक्टर होते हैं वो कहते हैं पर यहाँ पे क्रिमिनल्स को उनकी आइडेंटिटी नहीं पता और यहाँ पे उसकी आइडेंटिटी पता चली तो वो यहाँ पे अपना जो गार्ड है थोड़ा डाउन कर देंगे। और तुमको लगता है कि हम यहाँ पे उसकी सेफ्टी के लिए चिंता करने की ज़रूरत है, वो यहाँ पे पुलिस से कैसे बात करता है तुमको पता तो है। और फिर हमको दूसरी साइड का सीन दिखाया जाता है और जो क्रिमिनल होते हैं वो कहते हैं कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ और हमारे लिए एक कार के इंतज़ाम करो वरना हम इस लड़की को मार देंगे। और तभी जो मेन कैरेक्टर है वो ऊपर आ जाता है और जो पुलिस ऑफिसर है उनसे कहता है कि तुम लोग यहाँ पे चले जाओ। और फिर मेन कैरेक्टर आगे बढ़ने लगता है और कहता है कि हेलो, हम यहाँ पे पहली बार मिले और मैं तुमसे यहाँ पे कुछ बात करना चाहता हूँ। और वो कहने के बाद मेन कैरेक्टर अंदर चला जाता है और वो देख के एक मोटा बंदा कहता है कि तुम यहाँ पे कौन हो और यहाँ पे जो छोटी बच्ची होती है यहाँ पे रो रही होती है। तो वो सुन के जो मेन कैरेक्टर वो रिप्लाई देते हुए कहते हैं क्या तुम यहाँ पे मुझे नहीं जानते, मैं यहाँ पे चेयरमैन हूँ क्विनियन ग्रुप का और मेरा नाम यहाँ पे शू है। तो वो सुन के एक टकला बंदा होता है वो कहता है क्या क्विनियन इंटरनेशनल वो तो यहाँ पे टॉप 500 में आती है। और वो सुन के जो तीसरा बंदा होता है वो कहता है मुझे यहाँ पे पहले चेक करने दो और फिर कहता है कि होली सीट ये तो यहाँ पे सच बोल रहे हैं। और वो सुन के जो मोटा बंदा होता है वो कहता है रुको तुम यहाँ पे क्या करना चाहते हो। जो यहाँ पे मेन कैरेक्टर है वो कहता है कि तुम यहाँ पे छोटी बच्ची को छोड़ दो और यहाँ पे तुम मेरी बात का भरोसा करो, अगर तुम यहाँ पे छोटी बच्ची को छोड़ दोगे तो मैं तुमको यहाँ पे फाइव मिलियन देने के लिए तैयार हूँ, क्या वो यहाँ पे तुम्हारे लिए इनफ होगे। तो वो सुन के जो मोटा बंदा होता है वो कहता है क्या तुमने यहाँ पे हमको पागल समझ के रखा है, नीचे यहाँ पे पुलिस खड़ी है, हमको यहाँ पे फिफ्टी मिलियन चाहिए और तब जाके हम इसको छोड़ेंगे और बदले में तुमको यहाँ पे होस्टेस बनाएंगे। तो वो सुन के मेन कैरेक्टर कहता है कि हाँ ठीक है, पर पहले उसको यहाँ पे जाने तो दो, उसके बाद मुझे यहाँ पे होस्टेस बनाना है। और वो सुनने के बाद सारे लोग यहाँ पे शॉक्ड हो जाते हैं और अपने मन में कहते हैं यहाँ पे करना क्या चाहता है और क्या ये सच में इतना ज़्यादा पागल है। और फिर थोड़ी देर बाद मेन कैरेक्टर को होस्टेज बना लेते हैं और जो मोटा बंदा होता है मेन कैरेक्टर गले में चाकू रखता है और वो देख के जो मेन कैरेक्टर वो कहता है कि हाँ अब यहाँ पे ठीक है ना।
और फिर मैन कैरेक्टर उनसे कहता है, अगर तुमने यहाँ पे मुझे पकड़ा होता तो तुमको यहाँ पे बिलियंस मिल सकते थे, पर तुमने यहाँ पे छोटी बच्ची को पकड़ा और उसमें यहाँ पे तुमको कुछ भी नहीं मिल सकता। और यहाँ पे जो छोटी लड़की होती है अपनी मम्मी के पास चली जाती है और यहाँ पे ज़ोर ज़ोर से रो रही होती है। और यहाँ पे जो मोटा बंदा होता है वो कहता है, क्या मैं यहाँ पे कोई सपना देख रहा हूँ? और यहाँ पे मैन कैरेक्टर से कह रहा होता है कि तुम यहाँ पे क्या करना चाहते हो? तो वो सुन के मैन कैरेक्टर कहता है, तुम अपने आप से पता क्यों नहीं कर रहे थे, मैं तो यहाँ पे सब तुमसे बात करना चाहता हूँ। और क्विंजी से कहता है कि दरवाज़ा बंद करो। और वो देखने के बाद सब लोग यहाँ पे शॉक्ड हो जाते हैं। और यहाँ पे एक बंदा कहता है कि यहाँ पे दरवाज़ा कैसे बंद हुआ और किसने बंद किया। और मोटा बंदा मैन कैरेक्टर पे चिल्लाने लगता है और कहता है, तुम यहाँ पे क्या करना चाहते हो, तुम मानो या ना मानो मैं तुमको यहाँ पे मार दूंगा। तो वो, वो सुन के मैन कैरेक्टर एकदम डेविल स्माइल देता है और कहते हैं, तुम यहाँ पे ट्राई करके क्यों नहीं देख लेते। और जो मोटा बंदा होता है मैन कैरेक्टर पे अटैक करता है, पर तब तक जो मैन कैरेक्टर वहाँ से चला जाता है। और फिर यहाँ पे मोटे बंदे को खींच के लगाता है और वो देख के उसके जितने भी साथी होते हैं वो कहते हैं उसको यहाँ पे मार दो। और टकला बंदा कहता है कि भाड़ में जाओ। और सारे लोग मैन कैरेक्टर अटैक करते हैं। और मैन कैरेक्टर उनसे कहता है ये पंच छोटे बच्चे के लिए था जो तुमने उसको मारा। और फिर दूसरा बंदा मैन कैरेक्टर पे अटैक करता है, पर मैन कैरेक्टर उसे बच जाता है। और फिर टकला बंदा भी मैन कैरेक्टर पे अटैक करता है और उससे भी यहाँ पे बच जाता है। और फिर पहले वाले बंदे को और यहाँ पे उससे कहता है और यहाँ पे डेड वुमन के लिए, और फिर दूसरे बंदे को भी मारता है और कहता है यहाँ पे डेड ओल्ड मैन के लिए। और वो देखने के बाद जो चौथा बंदा होता है वो कहता है अभी यहाँ पे कोई नहीं, हमने सिर्फ यहाँ पे तीन लोगों को मारा था और अभी मैं यहाँ पे बिल्कुल ठीक हूँ, मैंने सही कहा ना। तो वो सुन के मैन कैरेक्टर कहता है कि हाँ यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और यहाँ पे मैन कैरेक्टर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और उसकी तरफ बढ़ता है और उसको पंच मारता है और कहता है ये पंच इसलिए है तुमने यहाँ पे छोटी बच्ची को किडनैप किया था और हॉस्टेज बनाया था। पंच खाने के बाद वो बंदे की हालत पूरी ख़राब हो जाती है और यहाँ पे चिल्लाने लगता है। और यार जो हमारा चैप्टर हो यहीं पे ख़त्म होता है। और आपको वीडियो पसंद है तो आपको पता है कि आपको क्या करना है। तब तक के लिए गुड बाय और सायोनारा।